जय माता दी दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानेंगे समय कम हो तो आप कैसे करेंगे दुर्गा सप्तशती का पाठ। संपूर्ण आपको लाभ मिलेगा दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से। नवरात्र के दिनों में माँ दुर्गा के भक्त पूरे विधि विधान से नौ दिन पूजा पाठ करते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं।
ज़्यादातर घरों में हर रोज़ किया जाता है, लेकिन नवरात्रों में दुर्गा सप्तशती का पाठ बहुत फलदायी माना जाता है। इसका विशेष फल मिलता है। दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से कम से कम तीन घंटे का समय लगता है, लेकिन आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में दुर्गा सप्तशती का पाठ करने के लिए समय नहीं होता। घर के काम व ऑफिस समय घर पहुंचना, दाव अपना घर का भी काम होता है, तो ये सब नहीं हो पाता है, इसलिए कुछ अध्याय का पाठ ही कर पाते हैं। मैं आपको बताऊंगी कि समय में अगर आपके पास कमी है, संपूर्ण दुर्गा सप्तशती का पाठ आप कैसे करेंगे और सप्तशती का पाठ का संपूर्ण आपको लाभ भी मिलेगा। तो संपूर्ण लाभ प्राप्त करने के लिए एक आसान उपाय बता रही हूँ, जो खुद भगवान शिव ने माता पार्वती को बताया था। दुर्गा सप्तशती में तेरह अध्याय हैं, जिनको तीन चरित्रों में बांटा गया है। हर अध्याय में माँ भगवती की महिमा और उनके रूपों का वर्णन किया गया है। दुर्गा सप्तशती का प्रथम चरित्र में मधु कैटभ का वध, मध्यम में महिषासुर का संहार और उत्तम चरित्र में शुंभ निशुंभ वध और सुरत एवं वैश्य देवी माता से जो वैश्य जो था उसको देवी माँ से मिले वरदान का विवरण है। तो ये सब तो आपने दुर्गा सप्तशती में पढ़ा ही होगा, लेकिन कम समय में दुर्गा सप्तशती का संपूर्ण लाभ लेने के लिए आपको सबसे पहले कवच, कीलक और अर्गला स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। इसके बाद आप पढ़ेंगे कुंजिका स्तोत्र का पाठ। ऐसा करने से दुर्गा सप्तशती के संपूर्ण पाठ का आपको फल प्राप्त हो जाएगा। तो ये जो है ये पुराणों में लिखा हुआ है, भगवान शिव ने माता पार्वती को यह उपाय बताया था। उन्होंने माता पार्वती को कहा था कि इनका पाठ करने से पुण्य की फल की प्राप्ति होती है, संपूर्ण दुर्गा सप्तशती के पाठ का आपको लाभ होता है। भगवान शिव ने यह भी कहा था कि कुंजिका स्तोत्र को सिद्ध किए हुए मंत्रों को कभी भी किसी अहित करने के लिए प्रयोग नहीं करना चाहिए और ऐसा करने से उस व्यक्ति का तो अहित होता है, लेकिन जिसके लिए किया जाता है उसका भी अहित हो जाता है। तो ये दुर्गा सप्तशती में जो सिद्ध कुंज का स्त्रोत है, इसका पाठ आप करें, लेकिन इससे किसी का अहित ना करें। इसका एक एक मंत्र एक एक अध्याय के बराबर है। नवदा जो नवरात्रों में जो हर रोज़ दुर्गा सप्तशती का पाठ कर से माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त होता है, हर तरह के संकट से मुक्ति प्राप्त होती है और पाठ के हर अध्याय का अलग अलग फल जो होता है वो सिद्ध कुंज का स्रोत से मिलता है। सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। सप्तशती के पाठ के बाद दान जरूर करना चाहिए, हवन जरूर करना चाहिए और ऐसा करने से भक्तों को माँ रक्षा करती है, रक्षा का कवच पहना देती है। हर मोड़ पर आप रक्षा करती है माता रानी। तो आप अगर सिद्ध कुंज का स्तोत्र का पाठ रात्रि में नौ बजे से ग्यारह बजे के बीच करते हैं, एक सौ आठ बार, इक्कीस बार नवार्ण मंत्र के जाप माला करते हैं, इस सिद्ध कुंज स्त्रोत को पढ़ते हैं आप, तो आपको चमत्कार नवरात्रों में दिखाई देगा। नवरात्रों में कवच, कीलक, अग्रला के बाद कुंजिका स्तोत्र का पाठ करना विशेष फल माना जाता है। न सिर्फ दुर्गा सप्तशती का पाठ का संपूर्ण फल मिलता है, आर्थिक समस्या से मुक्ति मिलती है, शत्रुओं से निजात मिलती है, कोर्ट कचहरी के मामलों से जीत मिलती है और यह स्त्रोत किसी चमत्कार से कम नहीं है। इसके पाठ से जीवन की सभी समस्याओं और सारे विघ्न दूर हो जाते हैं। तो दुर्गा सप्तशती का पाठ अगर ना कर सकें आप तो सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ अवश्य करें इन नवरात्रों में। आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। माता की चौकी लगाना, कलश स्थापना, अखंड दीप जलाना, माता की खेतरी बोना, ये सब वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है। आप हमारे चैनल पर विजिट कीजिएगा। माता रानी के श्रृंगार का क्या करें, माता रानी को चुनरी कैसे उड़ाएं, माता रानी को पान का बीड़ा, पान का भोग कैसे लगाएं, ये सभी वीडियो चैनल पर अपलोड हैं। आप गुप्त नवरात्रि, शारदीय नवरात्रि, चैत्र नवरात्रों की पूजा विधि, हर छोटी छोटी चीज़ हमने अपने वीडियो पर दी है। आप हमारे चैनल पर विजिट कीजिए तो आपको नवरात्रों की संपूर्ण प्रतिदिन माता की जो पूजा की जाती है वीडियो भी चैनल पर अपलोड है। आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही हमारे चैनल से जुड़े रहें। माता रानी का आशीर्वाद आप सबको प्राप्त हो। माँ भगवती की कृपा आप सब पर बनी रहे। हमारा परिवार ऐसे ही बढ़ता रहे। टिल then bye bye. जय माता दी। हैप्पी नवरात्रि।